Hello everyone, welcome to IAS PCS simplified. तो ये Ghatnachakra की सीरीज मेरी ऑलरेडी चल रही है, जहां मैंने पाँच से छः चैप्टर ऑलरेडी करा रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऑलरेडी पीछे जाके देख सकते हो, फिजिक्स के सेक्शन में है, ठीक है। तो मेरी प्लानिंग यही है कि मैं कंप्लीट Ghatnachakra को कंप्लीट कराऊं एक दिन में, एटलीस्ट दो videos end of the day में डाल के कोशिश करूंगा कि मैं जल्दी जल्दी इसको ख़त्म कर दूं। तो आज का चैप्टर है हीट एंड Thermodynamics, ठीक है। हीट एंड Thermodynamics जो चैप्टर है, इस इससे आप क्वेश्चन डायरेक्टली एक्सपेक्ट कर सकते हो किसी भी एग्जाम में, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो स्टेट पीसीएस का। इवन आप सिविल सर्विसेज में भी इस, इसके पोर्शंस को देख सकते हो, as well as various state level exam, as well as general central level exam like SSC CGL, SSC CHSL, ये सब में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहली टॉपिक है हीट। हीट को समझते हैं क्या है। हीट क्या है ना कि एक ऐसी एनर्जी है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। हीट क्या है? एनर्जी है, ये कीवर्ड है इसकी, जो कि ट्रांसफ़र होती है from one system to another system. सीधी सी बात है, जो ट्रांसफ़र होती है वन सिस्टम से अनदर सिस्टम। और क्यों ट्रांसफ़र होती है? क्योंकि उन दोनों के बीच में there there is there should be some temperature difference, कुछ ना कुछ टेम्परेचर का अंतर होना चाहिए। तो ये हो गया हीट के बारे में। इसके ऐसा यूनिट है जूल, और इसको हम लोग कैलोरी में भी नोटेट करते हैं, ठीक है। अब हम लोग टेम्परेचर की बात करेंगे। टेम्परेचर क्या है ना, एक थर्मल स्टेट है किसी भी ऑब्जेक्ट का, जो बताता है कि मेरा जो हीट का ट्रांसफ़र होगा ना वो किस डायरेक्शन में होने वाला है। तो आप टेम्परेचर को ये भी कह सकते हो कि temperature is a degree, degree of hotness और कोल्डनेस, ठीक है। जैसे हम क्या कहते हैं, देखो मेरे 102 डिग्री बुखार है, उसका क्या मतलब हुआ? आप हीट नहीं बताते हो, आप बताते हो, देखो आप कहते तो हो नॉर्मल लैंग्वेज में 102 डिग्री गर्म है मेरी शरीर, बट ऐसा नहीं है, वो टेम्परेचर बता रहे हैं आप। आप जो बता रहे हैं 102 degree Celsius, even in Fahrenheit, even in Kelvin scale, वो टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो ये जो है हीट जो है मेरा इस बॉडी से इस बॉडी पे कैसे फ्लो करेगा उसका ख्याल रखता है टेम्परेचर। याद रखना है कि हीट जो होता है ना वो हमेशा ट्रांसफर करेगा हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर, हमेशा याद रखना है। अरे जिसके पास पैसा ज़्यादा होगा वही तो कम पैसे वालों को दान करेगा ना, कम पैसे वाला तो दान नहीं करता, लेकिन हालांकि अब उल्टा होता है, लेकिन टेम्परेचर केस में ऐसा ही है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर जाता है, ठीक है। अब हम लोग टेम्परेचर मेजरमेंट की बात कर लेते हैं। तो एक थर्मोमीटर डिवाइस होता है, बचपन से सुनते आ रहे हैं, जो कि मेजर करता है टेम्परेचर को। अब डिफरेंट डिफरेंट स्केल की थर्म थर्मोमीटर होती है। एक होती है सेल्सियस और सेंटीग्रेड स्केल, एक होती है केल्विन स्केल, एक होती है फ़ारेनहाइट स्केल, और भी होती है, बट ये तीनों मो, मोस्ट प्रोमिनेंट है। तो एक चीज़ समझते हैं, इसकी जितनी सारे डेफिनेशंस है ना, हमको उससे कोई लेना देना नहीं है। हम आपको एक एक ट्रिक बताते हैं, एक छोटा सा स्टेट इक्वेशन है, उसको आप दिमाग में रखोगे तो हर को कन्वर्ट कर सकते हो एक दूसरे से, ठीक है। हालांकि मैं थ्योरी को भी पढ़ेंगे, लेकिन हम समझते हैं।
तो वो रिलेशन क्या है ये हम समझ लेते हैं। C minus zero by hundred equals to K minus two seventy three by hundred is equals to F minus thirty two by one eighty. तो अभी मैं बस इस तीनों के बीच का रिलेशन आपको बता रहा हूँ, मैं ज़्यादा दूर जाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया degree Celsius, Kelvin and Fahrenheit में का रिलेशन। आप बस इतना को ध्यान रखो, आपसे हर एक क्वेश्चन बन जाएगा, ये मेरा आपसे गारंटीड वादा है, ठीक है, ये बनेगा आपसे। तो क्या रिलेशन है, C minus zero by hundred, ये सी क्या डिनोट करता है, degree Celsius, equals to K minus two seventy three by hundred is equals to F minus thirty two by one eighty, where K is Kelvin, F is Fahrenheit scale. आप इतना याद रखो, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ कि कैसे कैसे इसको, ये कन्वर्सन टेबल है, इससे आप अगर आपको ये ध्यान में आना तो आप कैसे भी, अगर मान लो डिग्री सेल्सियस में दिया है तो आप फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर लोगे, फ़ारेनहाइट में दिया है तो केल्विन में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना है, C minus zero by hundred, K minus two seventy three by hundred, F minus one thirty two by one eighty, ठीक है। अब इसको मैं मिटाता हूँ, आगे चलता हूँ, मैं इसके डेफिनेशंस पे चला जाता हूँ। तो हम लोग बात कर रहे हैं, अब हम लोग सेल्सियस को समझते हैं। सेल्सियस एक स्केल है जो जीरो डिग्री सेल्सियस रिप्रेजेंट करता है मेल्टिंग पॉइंट को, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस को, and hundred degree Celsius represent करता है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर को। सीधी सी बात है, मतलब जीरो के नीचे जाओगे ना आप तो फ्रीजिंग पॉइंट स्टार्ट होगी, वहां जमना शुरू होता है बर्फ। जीरो पे आते हैं तो मेल्ट करना शुरू करता है बर्फ, और जीरो से ऊपर हंड्रेड तक चले जाते हैं ना तो वहां पे बॉईल करने लगता है वाटर। तो ये सेल्सियस का एक स्टैंडर्ड नोटेशन है, ठीक है। अब समझते हैं केल्विन स्केल को समझते हैं। केल्विन स्केल क्या होता है? केल्विन में जब भी केल्विन की बात हो ना तो हम डिग्री सेल्सियस में ऐड कर देंगे 273 केल्विन में जाने के लिए। इस चीज़ का ध्यान रखिए, बाकी और कुछ ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। मतलब kelvin equals to C plus two seventy three, बस कुछ भी ध्यान रखने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो देख लीजिए, एक और चीज़ समझाते हैं। अगर जीरो डिग्री सेल्सियस जो थी वो मेल्टिंग पॉइंट को रिप्रेजेंट करती है सेल्सियस में, तो केल्विन में कितना करेगी? तो plus two seventy three, that is two seventy three kelvin. अगर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस जो है वो करती है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर को, तो अगर हम उसी को पूछेंगे आपसे कि केल्विन में कितना करेगी, तो hundred plus two seventy three that is three seventy three, three seventy three करेगी उसकी बॉइलिंग पॉइंट को। इसमें कुछ भी याद रखना है क्या? नहीं याद रखना, आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, मैंने आपको एक रिलेशन बताया था ना, C minus zero by hundred, K minus two seventy three by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. आपको उसी रिलेशन को याद रखना है, बाकी आप किसी के रिलेशन, किसी के डेफिनेशन को ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मैं रिलेशन फिर से लिख दे रहा हूं ताकि आपके लिए आसान रहे। ठीक है, वो रिलेशन था C minus zero by one eighty degree, one eighty sorry hundred is equals to K minus two seventy three by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. अब जैसे मैं आपसे एक एग्जांपल लेता हूँ, पानी के बॉयल होने का टेम्परेचर कितना है, तो हम जानते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे वाटर बॉयल कर जाता है। तो आप पूछोगे हमसे कि अच्छा हंड्रेड पे कर जाता है, तो आप बताओगे केल्विन पे कितना होगा, तो मुझे नहीं पता है, मैं लेमैन की तरह आप समझ रहा हूँ कि मुझे नहीं पता है, तो मैं इसको कन्वर्ट करता हूँ एक बेसिक लैंग्वेज में। तो मुझे सी पता है hundred degree Celsius, C minus zero by hundred is equals to kelvin मुझे निकालना है minus two seventy three by hundred. ठीक है, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल कर दो, क्या बचा K minus two seventy three is equals to hundred. तो के हो जाएगी केल्विन में क्या हो जाएगा hundred plus two seventy three equals to three seventy three. अगर किसी को रिलेशन याद भी नहीं है ना, तो आप आराम से निकाल सकते हो कि hundred degree Celsius equals to three seventy three kelvin. तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप, आपकी बैकग्राउंड कुछ भी है, आप कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, लैंग्वेज कोर्स से हो, लेकिन आपके लिए आसान हो जाएगा। तो आप बस सिंपल से याद रखना हमेशा C minus zero by one one hundred equals to K minus two seventy three by equals to K minus two seventy three by hundred F minus thirty two by one eighty. इतना याद रख लो, आपको कोई कन्वर्सन कुछ भी ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना चाहिए। मेरी मानो शुरू में आपको लगेगा कि अरे क्या ये रटने के लिए बोल रहे हैं, लेकिन हाँ ये अगर आपको याद हो गया ना तो आप एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन बना लोगे। अब हम आगे चलते हैं, टेम्परेचर इफेक्ट ऑन मैटर पे पढ़ते हैं। ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट पे टेम्परेचर का क्या इफेक्ट पड़ता है। अगर आप इंक्रीज करते हो किसी टेम्परेचर को तो सॉलिड स्टेट जो होगा ना वो लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट होने लगेगा, और लिक्विड स्टेट जो होगा ना वो गैसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सा बात है, इसमें तो कोई सोचना ही नहीं है। अगर आप बर्फ़ को रख दो बाहर, फ्रिज से निकाल के बर्फ़ को बाहर रख दो तो वो पिघलना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ टेम्परेचर गेन हो रहा है। उसी बर्फ़ जो पिघल जाए, पानी बन जाए, उसको आप स्टोव पे रख दो तो वो गैसियस फॉर्म में आने लगता है। तो ठीक है, solid will be convert into liquid, liquid will be convert into gas. सीधी सी बात है, इसमें कुछ सोचना ही नहीं है। अब एक मेल्टिंग का टर्म आता है, मेल्टिंग क्या होता है उसको पढ़ते हैं। तो मेल्टिंग है क्या? मेल्टिंग एक प्रोसेस है जो कन्वर्ट करता है किसी भी सॉलिड को लिक्विड में by giving some certain amount of temperature. Easy सा है, कुछ नहीं जानना है इसमें, आगे बढ़ते हैं। अब कहते हैं कि वैसा टेम्परेचर जिस पे सॉलिड मैटर ना आपका मेल्ट करने लगा और वो लिक्विड में कन्वर्ट होने लगा, किस किस प्रेशर पे, हाँ याद रखिएगा प्रेशर की भी बात करेंगे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, तो उसको ही melting point of that solid कहेंगे। मतलब किसी भी सॉलिड की मेल्टिंग पॉइंट जो Atmosphere में प्रेशर है उसके रिस्पेक्ट में उस पर कितना हमें हीट प्रोवाइड करना पड़ रहा है, तो वही उसकी मेल्टिंग पॉइंट होगी। जैसे आइस कितने में मेल्ट करता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे। फ्रिज से निकाल के लाओ, फ्रिज में मान लो माइनस टू डिग्री सेल्सियस था, वो जमा हुआ था, कंप्लीट क्रिस्टल बना हुआ था, हमने उसे बाहर लाया, रूम में रख दिया, ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस मिल गया, मान लो रूम टेम्परेचर है, पिघलना शुरू हो गया। हालांकि वो जीरो डिग्री पे ही पिघलना शुरू कर देगा, तो जब वो पिघलना शुरू कर दिया ना जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो वही उसकी मेल्टिंग पॉइंट होगी। ठीक है, अब हर एक डिफरेंट डिफरेंट सॉलिड्स की डिफरेंट डिफरेंट मेल्टिंग पॉइंट होती है। आइस की जीरो डिग्री सेल्सियस होती है। अगर हम वैक्स की बात करें, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ वैक्स की बात करें तो सिक्सटी थ्री डिग्री सेल्सियस होती है। तभी तो उसको जलाने पे वो पिघलना शुरू होता है, नहीं तो वो खड़े रखे रूम में नहीं पिघलता है। अगर हम आयरन की बात करें, लोहे की, तो पंद्रह सौ पैंतीस डिग्री सेल्सियस आपको देनी पड़ेगी, इसीलिए इसको हम लोग ब्लास्ट फर्नेस में लेके जाके पिघलाते हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। कह रहा है the melting point of any solid shows the extent of the force of attraction between the particle. देखिए मैं आपको एकदम बेसिक लैंग्वेज समझाना चाहता हूँ क्योंकि मुझे पता है General Science क्या है। ठीक है, देखो मान लो अगर ये मॉलिक्यूल्स हैं मेरे, किसी भी सॉलिड के अंदर मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, मैं आपको एटॉमिक लेवल पे समझा रहा हूँ, ठीक है, ये सॉलिड हो गया। अब एक बात, कोई एक ऐसा सॉलिड है जिसके मॉलिक्यूल्स थोड़े दूर दूर पे हैं, जल्दी कौन पिघलेगा? जल्दी जो पिघलेगा ना वो ये वाला होगा, क्योंकि उसके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस है ना वो कम स्ट्रेंथ के हैं, इसकी फोर्स ज़्यादा है बिटवीन द इंटरमॉलिक्यूल्स, इसकी फोर्स कम है, तो ये जल्दी पिघलेगा। इसको कम टेम्परेचर में, ये मान लो बीस डिग्री सेल्सियस में पिघलने लगा तो ये हो सकता है तीस डिग्री ले। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? पिघलने और मेल्टिंग का सीधा रिलेशन है, उसके बीच के एटम्स और मॉलिक्यूल के बीच के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से रिलेशन है। ठीक है, अगर किसी भी, जैसे मान लो एक बर्फ का टुकड़ा है और एक आयरन की, एक आयरन की पीस है, एक लोहे का पीस है, आप खुद समझ जाओगे कौन सा जल्दी पिघलेगा। आइस पिघलेगा। आयरन क्यों नहीं पिघलेगा? क्योंकि आयरन के अंदर की जो मॉलिक्यूल्स है ना, जो एटम्स है ना, वो इतनी क्लोजली पैक्ड है ना कि उसको तोड़ना, उसके बीच के फोर्स को तोड़ने में बहुत टाइम लग जाता है, चाहे आप कितनी भी एनर्जी प्रोवाइड करो। कितना लगता है, कितनी एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है हमें, कितना हमें हीट सप्लाई करना पड़ता है, तो पंद्रह सौ पैंतीस डिग्री सेल्सियस, यही फर्क है। ठीक है, ये था हमारा मेल्टिंग के बारे में। अब हम लोग पढ़ेंगे बॉइलिंग। तो बॉइलिंग क्या होता है समझते हैं। बॉइलिंग एक प्रोसेस है जहाँ पे लिक्विड जो है ना वो वेपर्स में कन्वर्ट होने लगता है फास्टली, समझ गए? ठीक है। और वैसा टेम्परेचर जहाँ पे वो लिक्विड, वैसा टेम्परेचर जहाँ पे वो लिक्विड काफ़ी बॉयल होने लगेगा और वो लिक्विड अपने स्टेट को, दैट इज लिक्विड स्टेट से वो गैसियस स्टेट में, दैट इज वेपर्स के फॉर्म में फास्टली एटमॉस्फेरिक, Atmosphere में जाने लगेगा। कंडीशन क्या होगा मेरा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, तो उसी टेम्परेचर को हम लोग कहेंगे बॉइलिंग पॉइंट। अब डिफरेंट डिफरेंट लिक्विड की डिफरेंट डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट है। अगर हम अल्कोहल की बात करें, 78 डिग्री सेल्सियस पे वो खौल, वो बदलने लगता है वेपर्स में। वाटर 100 डिग्री सेल्सियस पे बदलता है, ये तो हम लोग बचपन से जान रहे हैं। मर्क्यूरी जो है 357 डिग्री सेल्सियस पे वो वेपराइज होता है, सिंपल सी बात है। तो melting point of different different liquid, alcohol का 78, वाटर 100, मर्क्यूरी 357 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब हम लोग कंडेंसेशन समझते हैं। अब एक चीज़ समझते हैं, जैसे मान लो बचपन से देखते आ रहे हो कि एक पॉट चढ़ा हुआ है गैस पे, ठीक है, इस पे आप देखते हो कि एक प्लेट को रख दो और प्लेट को थोड़े दिन देर के बाद आके हटाना, तो उस प्लेट पे थोड़ा सा वाटर वेपर ड्रॉपलेट्स लगा होता है। तो आपको पता है वो पहले स्टीम में बनते रहता है गर्म के वजह से, लेकिन वो फिर से वो रिटर्न बैक जो लिक्विड बनता है उसे कॉन्डेंसेशन कहते हैं, ठीक है। अब इसको लैंग्वेज में जान लेते हैं। तो कॉन्डेंसेशन एक प्रोसेस है जहाँ पे physical condition of matter from gas to liquid and it is the contrast phenomena of vaporisation. तो आप समझ लीजिए वेपराइजेशन हो रहा था, उसका उल्टा कर दो, वेपर को फिर से बना दो उसी लिक्विड में, उसी को कॉन्डेंसेशन कहते हैं, ठीक है, ठीक है ना। अब फ्रीजिंग समझते हैं। ये एक फेज है जिसमें लिक्विड जो होता है वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है। टेम्परेचर को लो कर दो, पानी बर्फ बन जाती है, वही है फ्रीजिंग, ठीक है। अब कह रहा है on cooling a liquid the temperature at which the turns it turns into solid. अब जिस जिस टेम्परेचर पे वो सॉलिड में टर्न करती है उसी को फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं। वाटर की बात कर लें तो हम लोग जीरो डिग्री सेल्सियस होता है फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है। The freezing point of the liquid and the melting point of a solid is same. बिल्कुल सी बात है, किसी पॉइंट पे एक लिक्विड जो है वो फ्रिज कर रहा है या मेल्टिंग पॉइंट भी हो रहा है किसी सॉलिड का तो वो सेम होगा। फॉर एग्जाम्पल वाटर जो होता है फ्रिज होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे और आइस मेल्ट होता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे। मतलब उसमें जैसे मैं आपको समझाता हूँ, जीरो डिग्री सेल्सियस के नीचे हल्का सा आ जाओ, मतलब zero minus zero degree Celsius minus zero point zero zero one पे आ जाओ तो ये जम जाएगा। अब जीरो डिग्री सेल्सियस पे ही मान लो थोड़ा सा चेंज कर दो, प्लस डेल्टा जीरो कर दो, थोड़ा सा चेंज, तो ये पिघलने लगेगा, समझ रहे हो। तो इसीलिए इसको जीरो डिग्री सेल्सियस को एक कॉमन जंक्शन पॉइंट माने हैं। <coughs> सॉरी, जहाँ पे फ्रीजिंग भी होता है and as well as melting भी होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे लेटेंट हीट के बारे में।
तो अब लेट, लेटेंट हीट के बारे में समझते हैं। लेटेंट हीट है क्या बेसिकली? तो लेटेंट हीट क्या होता है ना कि कितना टेम्परेचर आपको चाहिए किसी भी एक सॉलिड को लिक्विड या वेपर में, या फिर लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करने के लिए। हाँ, लेकिन एक कंडीशन है, there should be no change in temperature. Temperature हमारा चेंज नहीं होना चाहिए, टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट हो, लेकिन एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे हम कितनी हीट प्रोवाइड करें कि मेरा सॉलिड कन्वर्ट हो जाए लिक्विड में या, या गैस में, या फिर एक लिक्विड कन्वर्ट हो जाए गैस में। कंडीशन क्या है लेटेंट हीट का कि मेरा टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब देखिए, two types of latent heat होता है। एक होता है लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग, एक होता है लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, जब सॉलिड को मेल्ट करेंगे या फिर लिक्विड को वेपर, वेपराइज करेंगे, उसमें जो कांस्टेंट टेम्परेचर चाहिए उसके लिए बात करेंगे हम। अब लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग समझ लेते हैं। कुछ आपको कोर फैक्ट्स याद रखने होंगे इसमें, क्योंकि कुछ कुछ क्वेश्चंस में डायरेक्ट इसको यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो हम लेटेंट हीट, हीट ऑफ मेल्टिंग को समझते हैं। इसमें क्या है, देखो <clears throat> मेल्ट क्या करेगा, सॉलिड मेल्ट करेगा, तो हमें कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है, मतलब required energy for the conversion of solid into liquid phase is called latent heat of melting. अब हम लोग सिंपल सी बात है, आइस के लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग की वैल्यू जान लेते हैं और इसको ध्यान रखना है। तो ये है three point three four into ten power five joule per K G, मतलब ईच के जी ऑफ आइस को अगर आपको मेल्ट करना है <clears throat> एट कांस्टेंट टेम्परेचर। अब हम लोग बात करते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन के बारे में। सिंपल सा कंसेप्ट है, कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड है टू कन्वर्ट लिक्विड को वेपर में, ठीक है, इसी को कहते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। अब एक चीज़ समझते हैं, latent heat of vaporisation water के लिए कितना है, तो twenty two point five into ten power five joule per K G, मतलब के जी मान लो, लीटर मान लो, एक लीटर ऑफ वाटर या एक के जी ऑफ वाटर को अगर आप हीट करोगे, कांस्टेंट टेम्परेचर रखना है, टेम्परेचर को वेरी नहीं करना है, तो कितना टाइम लगेगा उसको वेपर कन्वर्ट होने में, कितनी एनर्जी लगेगी, तो twenty two point five twenty five joule लगेगी, ठीक है। इस वैल्यू को याद कर लीजिएगा। <clears throat> अब हम आगे चलते हैं, कुछ बुलेट्स पॉइंट्स है, कुछ कंसेप्ट है, उसको जान लेते हैं। कहता है when water turns into vapour it absorbs the latent heat. देखिए यहाँ पे एक कंसेप्ट आ रहा है ना कि जब भी एक स्टीम हुआ या फिर एक बॉइलिंग वाटर हुआ, ठीक है, तो स्टीम का जो होता है ना वो लेटेंट हीट ज़्यादा होता है, उसमें एनर्जी ज़्यादा रिलीज होती है। तो आप स्टीम से अगर जलोगे ना तो आपका हाथ ज़्यादा जलेगा, स्टीम में एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है as compare to boiling water. तो अगर आपको बॉइलिंग वाटर से आप जले हो या फिर स्टीम से जले हो तो स्टीम ज़्यादा आपको हार्म करेगी। तो इसी चीज़ को हम समझते हैं साइंटिफिकली कि ऐसा क्यों है, <clears throat> ठीक है। तो कहता है when water turns into vapour it absorbs latent heat. जब वाटर जो होगा वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो वो एब्जॉर्ब करेगा लेटेंट हीट को, ठीक है। तो कुछ एक्सपेरिमेंट से यह पता किया गया, ऑब्जर्व किया गया कि बर्निंग फ्रॉम स्टीम,
तो सिंपल सा कंसेप्ट है कि अगर हम स्टीम से जलते हैं तो वो जो पेन होगा ना वो अनड्यूरेबल होगा, ठीक है। और अगर बॉइलिंग वाटर से करते हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखना है आपको कि दोनों steam as well as boiling water 100 degree Celsius पे ही होता है, ठीक है। तो क्यों ऐसा हो रहा है? तो स्टीम के पास ना मोर लैटेंट हीट होता है as compare to boiling water. So अब इसको हम समझाते हैं कैसे। <clears throat> मान लीजिए ये आपकी पॉट है, इसको आपने चढ़ा रखा है फायर पे, वाटर है 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होने लगी तो वेपर बनने लगा, ठीक है, स्टीम बनने लगा। अब मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको, एक तो 100 डिग्री सेल्सियस पे ये वाटर बॉयल हो ही रही थी, प्लस जो एनर्जी मुझे लगा है, जो लैटेंट हीट जो लगा है, लैटेंट हीट किस चीज़ में, इस वाटर को कन्वर्ट होने में वेपर में, तो वो भी तो ऐड हो जाएगी ना स्टीम के साथ, तो स्टीम की एनर्जी हो जाएगी, ये स्टीम की जो हीट होगी वो ये हो जाएगी 100 degree Celsius plus latent heat उसमें ऐड हो जाएगी। हम सिर्फ वाटर बॉइलिंग वाटर की बात करेंगे तो इसकी 100 डिग्री सेल्सियस होगी, तो अगर वाटर से जलोगे तो सिर्फ 100 डिग्री सेल्सियस, अगर हीट से जलोगे स्टीम से तो 100 degree Celsius plus latent heat. तो ये याद रखना है। <clears throat> इसीलिए हम लोग लेटेंट हीट से ज़्यादा जलते हैं, ठीक है। बहुत सी बेसिक और सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर आप ध्यान से सुनोगे ना तो आपको आराम से पता चल जाएगा। अब कह रहा है when the steam falls on the skin it forms water after, ठीक है, सेम चीज़। अब याद रखना है कि कितना <clears throat> कहता है कि 22.5 into ten to power five joule per K G heat more than boiling water. तो याद रखना है कि अगर एक के जी वाटर कन्वर्ट हो रहा है ना तो इतना ज़्यादा लेटेंट हीट उसमें ऐड होगा। मैंने आपको पहले बताया था ना, देखो ये था लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, तो ये एडिशनल ऐड हो जाएगा उसके साथ, तो 22.5 into ten power five joule per K G add होते चला जाएगा, जो आपको ज़्यादा ज़्यादा पेनफुल होगा जिसके लिए, ठीक है। <clears throat> तो ये था all about steam and water, latent heat, latent heat concept and latent heat of vaporization, boiling point concept. अब आगे चलते हैं हम लोग सब्लिमेशन। देखिए आप कोई भी एग्जाम दे लो, अगर Thermodynamics ये पार्ट उसमें है ना तो सब्लिमेशन पे क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। सब्लिमेशन एक प्रोसेस है जो कि क्या करता है, सॉलिड को डायरेक्टली कन्वर्ट करता है वेपर में। Solid changes directly into vapour. तो सब्लिमेशन हमें पता चल गया कि, कि हीट करने पे डायरेक्टली जो सॉलिड होगा वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा वाटर वेपर में, ठीक है, वेपर में, सॉरी वाटर वेपर नहीं। तो अब समझते हैं, और अगर हम उसी चीज़ को कूल करें तो वेपर जो होगा वो डायरेक्टली चेंज होगा सॉलिड में, तो रिवर्सिबल प्रोसेस है, इस चीज़ का याद रखना है। मतलब क्या है कि आपकी जो सॉलिड थी वो कन्वर्ट हो गई वेपर में या गैस मान लो, और अगर हम इसको कूल करेंगे, कूलिंग, तो ये फिर से सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगी। हीट कर रहे हैं तो गैस में कन्वर्ट हो जा रही है। <clears throat> ठीक है, तो इसको ही सब्लिमेशन कहते हैं। अब इसका एग्जाम्पल देते हैं। घर में आप लोगों ने कपूर देखा होगा, कैम्फर जिसको कहते हैं, या नेप्थलीन की गोली देखी होगी। जब उसको आप खुले में छोड़ दोगे ना तो आप देखोगे कपूर जो होगा वो धीरे धीरे छोटा होते चला जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है भाई? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि वहाँ सब्लिमेशन प्रोसेस एक्ट कर रहा है। सब्लिमेशन कह रहा है कि रुको भाई, अब तुम्हें हम एक प्रॉपर रूम टेम्परेचर दे रहे हैं जो कि नियरली 25 डिग्री सेल्सियस है, और अब आपको कन्वर्ट होने का वक्त आ गया है। तो वो कन्वर्ट होने लगता है और डायरेक्टली वेपर में कन्वर्ट होता है। इसी तरीके से अमोनियम क्लोराइड भी ऐसा शो करता है। आयोडीन, आप नमक को भी खुले छोड़ दो, नमक नहीं sorry, ammonium chloride, iodine, camphor, वही कैम्फर की जो मैंने आपको कपूर बताया था, नेप्थलीन, जो नेप्थलीन की गोली आती है। तो सब्लिमेशन है प्रोसेस। और एक चीज़ याद रखिएगा, किसी भी एग्जाम में आप जाइएगा ना जहाँ पे जनरल साइंस कंसेप्ट आता है और ये कंसेप्ट आएगा, तो सब्लिमेशन से वो लोग मोस्टली फ्रेम करते हैं क्योंकि उनको लगता है ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। <clears throat> एवोपरेशन तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, वो एक ऐसा प्रोसेस है जो डायरेक्टली लिक्विड को टर्न करता है वेपर्स में, और the process in which liquid turns into vapours below its boiling point, boiling point से पहले ही, इसी को एवोपरेशन कहते हैं। और ये रूम टेम्परेचर पे भी हो जाता है। <clears throat> इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है भींगे हुए कपड़े को सुखाने का, उसी को एवोपरेशन कहते हैं। Pond water dries up by evaporation of water, summer के डेज में सूख जाती है, पॉन्ड सूख जाती है। अब देखिए, अगर हम लोग टेम्परेचर को बढ़ाते हैं ना तो रेट ऑफ इवोपरेशन जल्दी जल्दी होता है। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है। मान लो भींगा हुआ एक तौलिया लेके हम आ गए हैं और हम गहरी गह, गहरी धूप में इसको रख देते हैं तो ये जल्दी जल्दी सूख जाएगा। ठीक है, कमरे के अंदर पसार दिए तो धीरे धीरे सूखता है। तो सीधा सा कंसेप्ट है ये इवोपरेशन का। ठीक है, अब समझते हैं कि rate of evaporation of any liquid is maximum at its boiling point. अगर बॉइलिंग पॉइंट पे ले जाते हैं ना उस लिक्विड की, तो इवोपरेशन बहुत फास्टर होता है, याद रखना, और मैक्सिमम होता है। <clears throat> अगर मान लो लो ह्यूमिडिटी है एयर में तो इवोपरेशन रेट हाई होती है। मतलब अगर मौसम मेरा ड्राई है, गर्मी के शाम के सीजन याद कीजिए, ड्राई ड्राई मौसम है, सूखा सूखा लग रहा है, तो उस मौसम में जहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत लो होती है तो इवोपरेशन की रेट ज़्यादा होती है और वाटर इवोपरेट करता है फास्टली। अगर हम हायर ह्यूमिडिटी की बात करते हैं, ठंड का मौसम का बात करते हैं, या फिर बारिश हो गया हो आधे घंटे पहले, एयर में, एयर Atmosphere में वाटर ड्रॉपलेट्स रहता है, तो इवोपरेशन की रेट लो होती है। सिंपल सा कंसेप्ट है, आप बस एकदम लोकल लैंग्वेज से भी सोचोगे ना तो आप सब, सबको समझ में आ जाएगा। अब एक समझते हैं, इवोपरेशन जो है ना वो एक कूलिंग इफेक्ट छोड़ता है। कैसे? मटके आप लोगों ने यूज किया होगा गर्मी के मौसम में, तो मटके पे आपकी जो भी पानी भरते हैं उसमें, तो उसमें पानी छींट देते हैं हल्की सी। ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कि जो मेरा सुराही था, जो मेरा सुराही है, उस पर पानी की बूंदें छींट देते हैं या फिर भीगे कपड़े से उसको लपेट देते हैं। आप देखे होंगे ऐसा क्यों होता है। जब इस पर एयर फॉल करती है ना तो इसमें इवेपोरेशन होती है। जब एवेपोरेट करेगी ना तो एवेपोरेशन जो है ना वो कूलिंग इफेक्ट को छोड़ती है। इसका क्या मतलब है कि जैसे एवेपोरेट हो रहा है ना तो सरफेस कूल होते चला जाता है। तभी तो हमारी बॉडी से जो पसीना निकलता है तो हमारे बॉडी ठंडी ठंडी लगती है। क्यों? क्योंकि वो एवेपोरेट हो रही है और वो कूलिंग इफेक्ट रखती है सरफेस पे। तो जैसे कूलिंग इफेक्ट छोड़ी तो मेरा बॉडी ठंडा हो गया। यही एक वजह होता है जो हम लोग मटके के ऊपर कपड़े लपेट देते हैं, फिर पानी के साथ छिड़काव कर देते हैं। <clears throat> सिंपल है। देखिए सेम ही एग्जाम्पल दे रखा है, वैसे मैं देखा भी नहीं था। <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। अब वही स्वेट स्वेट प्रोसेस जो मैंने आपको बताया, ठीक है, समर सीजन में ज़्यादा होता है तो हमारा बॉडी कूल रहता है। अब एक आप देखते होंगे कि अगर कोई कुत्ता गर्मी के टाइम में बाहर बैठा है तो आप देखते हो कि वो अपने टंग को बाहर रखता होगा। टंग के ऊपर जो उसकी जो लार्वा होती है ना, जो उसकी स्लेवरी स्लाइवा होती है, सॉरी स्लाइवा क्या होता है, वो इवोपरेट करता है Atmosphere में, तो उसको गर्मी लगती रहती है, तो वो उसको प्लीजेंट कूल कूल फील करवाता है, उसके बॉडी को थर्मो रेगुलेट करता है। तो ये भी एक कंसेप्ट है, ठीक है। <clears throat> अब एक चीज़ समझते हैं। अब हम लोग समझते हैं कि गर्मी के समय में हम लोग पॉलिस्टर्स पॉलिस्टर्स जो होता है उसको नहीं हम लोग प्रीफर करते हैं, हम लोग प्रीफर करते हैं कॉटन क्लॉथ को। क्यों करते हैं ऐसा? तो पॉलिस्टर्स जो होता है ना वो वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता है, बहुत अच्छे क्वांटिटी में वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। बट तो वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो कंडेंसेशन, तो एवोपरेशन प्रोसेस होगा नहीं, हमारा बॉडी ठंडा होगा नहीं। इसलिए हम लोग उसके लिए उस केस में हम लोग कॉटन क्लॉथ्स यूज करते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्ब कर सके वाटर ह्यूमिडिटी को हमारे बॉडी से, स्वेट को, ठीक है। अब हम लोग फ़ैन यूज़ करेंगे तो रेट ऑफ एवोपरेशन बढ़ जाएगी, बिल्कुल बढ़ जाएगी। अब देखिए डेजर्ट रूम जो कूलर यूज़ करते हैं, cooling effect produce due to evaporation of water, it cools more in hot and dry. देखिए सिंपल सी बात है, जैसे ज़्यादा गर्मी होगा तो पीछे जो हम लोग डेजर्ट रूम ही कूलर में लगा के रखते हैं ना, उसमें एवोपरेशन ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो ये रेट ऑफ एवोपरेशन बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से और कूलिंग इफेक्ट देगा वो, ठीक है। तो ये था सारा कंसेप्ट आपको related to heat and thermodynamics. <clears throat> अब हम लोग एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। कुछ नहीं है, आपको एक बेसिक फार्मूला मैंने बताया था, C minus zero by hundred. आपको ये फार्मूला तो याद रखना ही है। कौन सा formula? C minus zero by hundred equals to K kelvin minus two seventy three by one hundred equals to F Fahrenheit minus thirty two by one eighty. बस आपको इतना ही याद रखना है, इससे सारे जो क्वेश्चन आएंगे कन्वर्सन स्केल वाले वो हम लोग कर लेंगे। अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चंस पे, ठीक है। बहुत ही पेशेंसली क्वेश्चन को करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं सॉल्व करते हुए। क्वेश्चन कह रहा है transfer of heat by convection can takes place in. एक चीज़ समझ लीजिए, कन्वेक्शन प्रोसेस होता है ना, उसके लिए आपको मॉलिक्यूल्स थोड़े से दूरी दूरी पे होने चाहिए, ठीक है, एकदम हाईली कॉम्पैक्ट नहीं होना चाहिए, वहाँ कंडक्शन हो जाएगा।
ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो हम लोग नहीं पढ़ेंगे लेकिन हम लोग क्वेश्चन के थ्रू उसको समझ लेंगे। तो कन्वेक्शन पॉसिबल किसमें है? गैसियस एंड लिक्विड में। ठीक है, <clears throat> convection is mode of heat transfer by actual motion of matter, it is possible only in fluids and gases. ठीक है, तो अब एलिमिनेशन देख लेते हैं। सॉलिड्स में नहीं होगा, सॉलिड्स में नहीं होगा, वैक्यूम में हमें मटेरियल चाहिए, मॉलिक्यूल्स चाहिए, तो इसमें भी नहीं होगा, तो हमारा ऑप्शन सी है। हम आगे बढ़ेंगे, ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, बट हाँ देख लीजिए एमपीपीसीएस प्रीलिम्स की क्वेश्चन है ये। आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है लिक्विड रिमेन हॉट <clears throat> और cold for a long time in thermoflask because there is no loss और गेन ऑफ हीट बाय। देखिए थर्मोफ्लास्क जो होता है, जो आप मिल्टन की बॉटल यूज़ करते हो, अब इसमें ये पूछ रहे हैं कि आखिर इसमें ये पानी जो हॉट है वो हॉट ही क्यों रहता है, कोल्ड है वो कोल्ड ही क्यों रह जाता है। तो इसका सबसे पहला वजह है, पहला तो इसका मेटल है, मेटल जो फ्लास्क होता है तो मेटल जो होता है वो कंडक्शन शो करता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, दो मेटल के बीच के लेयर में, दो मेटल के बीच के लेयर में हम लोग एक इंसुलेटर डाल देते हैं, जो कि मान लो ये अंदर है, यहाँ मेरा फ्लूइड रखा है, तो ये ना बाहर नहीं निकल पाता है क्योंकि बीच में इंसुलेटर मटेरियल है, उसको फिर से रिबाउंड कर देता है। तो कंडक्शन तो होगा ही ऑप्शन में, मतलब कंडक्शन तो होगा ही, साथ साथ में अब उसके अंदर जो फ्लूइड है, फ्लूइड है तो उसमें क्या होता है, मॉलिक्यूलर ट्रांसफर होता है, जिसको कन्वेक्शन कहते हैं। ठीक है, जिसको कन्वेक्शन कहते हैं। तो आप समझ गए कन्वेक्शन एंड रेडिएशन भी पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे हीट लॉस नहीं हो रहा है। So answer will be both A and B. कितना ईजी सा कंसेप्ट है, इसको मैं रीड नहीं करूँगा क्योंकि मैंने इसको एक्सप्लेन कर दिया। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब कह रहा है कि स्टीम जो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे ज़्यादा सीवियर बर्न कॉज करता है as compare to water at the same temperature. ठीक है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मैंने आपको समझाया था ना कि वाटर के साथ तो सिर्फ हंड्रेड डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर एडेड है, ये वाटर के केस में है। बट अगर हम स्टीम की बात करें तो यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तो ऑलरेडी उसमें हीट एडेड है ही, प्लस एक लैटेंट हीट आ जाता है, ठीक है, जो कि जिसकी वैल्यू मैंने आपको बताया था ऑलरेडी, एक बार फिर से देख लेंगे। तो ये जो एडिशनल हो जाता है ना, तो ये ज़्यादा हीट को लिबरेट करता है, तो स्टीम ज़्यादा खतरनाक होता है। तो हमेशा याद रखिएगा, गर्म पानी में हाथ चले जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, बट सीवियर स्टीम में ना जाना चाहिए, स्टीम का बर्न बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होता है। ठीक है, so it will be steam produce provided more heat. सीधा सा बात है, हम आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एक चीज़ मैं आपको इसमें बता देता हूँ, कंसेप्ट तो जो मैंने बताया वो हंड्रेड परसेंट सही है, बट एक चीज़ याद रखिएगा कि 540 calorie of heat energy to convert it to steam. याद रखिएगा कि अगर हम लोग एक ग्राम लिक्विड की बात करेंगे ना, एक ग्राम वाटर को अगर हमको कन्वर्ट करना है ना, तो हमको 540 कैलोरी का हीट चाहिए लैटेंट हीट के फॉर्म में। तो अब क्या हो गया, 100 डिग्री सेल्सियस पे तो वो बॉयल होना शुरू हुआ, प्लस 540 कैलोरी हीट और चाहिए उसको, तो ये स्टीम के केस में हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए स्टीम में ये 540 कैलोरी का जो एडिशनल जो हीट निकलता है ना, ये हमको ज़्यादा बर्न करता है। <clears throat> समझ में आ गया? हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है the hand burns more, same question, by steam comparatively to boiling water because the steam has latent heat. अब देखो, बार बार एक चीज़ को एक्सप्लेन करने का फ़ायदा नहीं है, लेकिन आप एक नेचर समझो कि ये uppcs प्रीलिम्स दो उन्नीस नाइनटीन नाइन्टी थ्री में आया है, मतलब आपको समझ में आ रहा है ना, ये upppcs में भी आएगा, यह घूम फिर के सारे एग्जाम में आएगा। तो कोई भी एग्जाम <clears throat> कोई भी एग्जाम अगर आप निकाल रहे हो पीसीएस लेवल का, तो आप एक चीज़ देखो, उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ब्रेन स्टॉर्म करो, बार बार देखो, आपसे वो एग्जाम निकलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं, कह रहा है heat required in calories to convert 1 gram of ice at 0 degree Celsius to steam at 100 degree Celsius approximately, ठीक है। <clears throat> ये क्वेश्चन समझते हैं हम लोग, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा समझना है। अब देखिए, कुछ कोर फैक्ट्स हैं, उसको याद रखना पड़ेगा। जैसे लैटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग होता है 80 कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब कह रहा है इसका क्या मतलब हुआ कि heat required for ice at zero, देखिए अगर हमको आइस को जो 0 डिग्री सेल्सियस पे है उसको कन्वर्ट करना है वाटर में, तो हमको 80 कैलोरी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखते हैं हम, अब हम लोग क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट का क्या होता है कि required heat to enhance the temperature of water from zero, आप देखिए 0 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस ले जाएंगे तो कितना लगा, 100 कैलोरी लगा। और हम लोग जानते हैं कि boiling point of water 100 degree Celsius होता है, ठीक है। तो 80 कैलोरी लगा हमको बर्फ़ को पानी बनाने में, पानी को बॉईल करने में हमें 100 और लग गया, तो आ गया मेरा अस्सी, एक सौ प्लस अस्सी। तो अभी मेरे पास कितना है देखो, कह रहा है इस क्वेश्चन में, कह रहा है कि 1 ग्राम आइस को स्टीम बनाने में कितना हमें खर्च होगा। तो पहले हम लोगों ने आइस को, आइस के क्यूब्स को मान लो, हम लोगों ने इसे वाटर में बनाया, वाटर बनाया, तो इसके लिए हमको लग गया 80 कैलोरी, ये याद रखना है आपको, ठीक है। अब इस वाटर को हम लोगों ने 100 डिग्री सेल्सियस तक ले गया, क्योंकि इसको हमको बॉईल करना है, पहले बॉईल होगा तभी तो एवेपोरेट होगा, तभी तो स्टीम फॉर्म में बनेगा, तो बॉईल करना है। तो अब मेरे पास हो गया 100 कैलोरी प्लस 80 कैलोरी, तो टोटल कितना हो गया 180 कैलोरी। अब हमें पता है, मैंने आपको बताया अभी जस्ट ऊपर कि 540 कैलोरी हमको चाहिए किसी भी लिक्विड को, मतलब वाटर को कन्वर्ट करने में स्टीम में 540 कैलोरी चाहिए। तो हमें स्टीम में ले जाना है, तो स्टीम की बात करेंगे तो 540 और ऐड कर देंगे, तो लो ऐड कर दो 540, तो टोटल कितना हो जाएगा 80 plus one eighty, sorry hundred plus five forty, five forty hundred, six forty, six forty sixty, seven hundred plus twenty, seven twenty will be the correct answer. कितना ईजी सा कंसेप्ट है, आपको थोड़ा भी सोचने की जरूरत है नहीं सोचने की जरूरत है, बस आपको दो फैक्ट याद रहना चाहिए। 80 कैलोरी, बर्फ से पानी, पानी से पानी से पानी को खौलते हुए पानी में 100 डिग्री सेल्सियस, और उसके बाद 540 कैलोरी हमको चाहिए उसको ही उसको स्टीम बनने में। तो बेसिक सा कंसेप्ट है, अच्छा क्वेश्चन था, अगर आप देखोगे पीसीएस लेवल में तो आप घूम सकते हो इस क्वेश्चन में। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है। कह रहा है कि ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जहाँ पे सेंटीग्रेड की जो रीडिंग है वो फ़ारेनहाइट के रीडिंग के बराबर हो जाए। तो यहाँ पे वही कंसेप्ट लगेगा जो मैं जैसे मैंने आपको बताया था। तो पहले कन्वर्सन स्केल को समझते हैं। हम लोगों ने पढ़ा था ना, C minus zero by hundred is equals to K minus two seventy three by hundred is equals to F minus thirty two by one eighty. अब देखिए हमें क्या दे रखा है, कह रहा है ऐसा कौन सा टेम्परेचर स्केल होगा जहां पे सेंटीग्रेड एंड फ़ारेनहाइट सेम हो जाएगा। तो हमें इसकी जरूरत नहीं है, डिलीट करो। तो C by hundred is equals to Fahrenheit and centigrade same हो जाएगा, तो हम लोग एफ को भी सी मान लेते हैं, एफ भी सी मान लेते हैं क्योंकि ये सेम हो जा रहा है, हो जा रहा है। अब इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, इस जीरो से इस जीरो कैंसिल आउट कर दीजिए, तो सी हो गया आपको ten C minus three twenty, eighteen C will be equals to this. कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं है। तो ये एट सी हो जाएगा माइनस थ्री ट्वेंटी, तो सी क्या हो जाएगा फोर्टी माइनस फोर्टी। तो at minus forty degree Celsius your centigrade scale will be equals to Fahrenheit scale. समझ में आया? कितना आसान क्वेश्चन था, बस मैंने आपको एक कीवर्ड दिया है, एक कीवर्ड दिया है, इस फॉर्मूला को याद रखना है। कन्वर्सन का कोई भी क्वेश्चन हो आप आसानी से कर लोगे। तो answer minus forty degree Celsius होगा, माइनस फोर्टी होगा, सॉरी। आगे बढ़ते हैं, कोई जरूरत नहीं इसकी एक्सप्लेनेशन को जानने की। देखो ये लोग अलग तरीके से करते हैं, मुझे कोई जरूरत नहीं है, मेरे को बस एक कोर फैक्टर उसका कीवर्ड याद रखना है। C minus zero by hundred, K minus two seventy three by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. आपसे हर एक कन्वर्जन क्वेश्चन बनेगा, कहीं पे कोई कभी नहीं फंसोगे। सेम क्वेश्चन कह रहा है <clears throat> at what degree, same question है तो माइनस फोर्टी। आगे बढ़ते हैं, दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। सेम क्वेश्चन माइनस फोर्टी। देखो ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, देखिए bpsc में सिक्सटी सिक्स bpsc में प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा है, जो री एग्जाम कंडक्ट कराया गया है वहाँ पूछा है, एमपीपीसीएस में पूछ रखा है दो बार। अब देख लीजिए इसमें आते हैं, ये क्वेश्चन कहाँ पूछा था, uppcs में पूछा है। आप देखो यूपी के यूडीए में एलडीए एग्जाम में पूछा, लोअर डिविजनल एसोसिएट एग्जाम में पूछा है, फिर आईएएस प्रीलिम्स 1993 में पूछा है। तो आप समझ लो इस क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस कितना है। अगर आप सिविल सर्विसेज भी तैयारी कर रहे हो तो आपको साइंस तो जनरल साइंस तो पढ़ना ही पड़ेगा।
अब कह रहा है एट व्हाट, अब मैं इस क्वेश्चन को नहीं करूंगा बार बार क्योंकि ये टाइम वेस्ट करेगा, मैं आपको प्रोसेस और तरीका तो बता ही दिया हूँ। अब कह रहा है at what point the Fahrenheit temperature is double of the centigrade temperature. देखिए सेम क्वेश्चन है, कह रहा है कि फ़ारेनहाइट टेम्परेचर जो हो जाएगा ना वो F equals to two C करना है मुझे। सेम मुझे पता है क्या formula, C minus zero by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. तो यहाँ एफ की जगह टू सी पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी। मैं आंसर सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि देखिए सेम क्वेश्चन है, बार बार करके फायदा नहीं है। अब कह रहा है the body temperature of a healthy man is सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है नॉर्मल इंसान का। अब इसी को अगर मान लो कन्वर्ट करके पूछ दे तो सेल्सियस में पूछ दे, मान लो केल्विन में पूछ दे, तो हम लोग जानते हैं थर्टी सेवन को प्लस टू सेवेंटी थ्री ऐड कर देंगे केल्विन में जानने के लिए। ये केल्विन टेम्परेचर हो जाएगा ह्यूमन बॉडी का, कितना हो जाएगा तो सात तीन दस अस्सी, देख लो, ठीक है, इसमें तीस जोड़ दो। आगे बढ़ते हैं, सेम घुमा के पूछ ही दिया होगा कहीं ना कहीं, तीन सौ दस केल्विन हो जाएगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, the normal temperature of human body in kelvin, देखिए केल्विन पूछ दिया ना से अगला क्वेश्चन तो सिंपल सा होगा, आप देख लो तीन सौ दस हो जाएगा, बताने की जरूरत तो है नहीं, सेम क्वेश्चन। और ये देख लो IAS Indian administrative service prelims दो नाइनटीन नाइन्टी फाइव का क्वेश्चन है। अब कह रहा है normal temperature of human body is 98.4 Fahrenheit, Fahrenheit में दे रखा है। Its equivalent temperature in degree Celsius is same 37 degree Celsius होता है, लेकिन उसके अप्रॉक्स देखेंगे, अगर अगर एग्जैक्ट नहीं दे रखा है थर्टी सिक्स पॉइंट एट नाइन मारेंगे, आगे बढ़ेंगे, कन्वर्सन स्केल लगाने की भी जरूरत नहीं है यहाँ पे तो। अब कह रहा है normal temperature of human body on Celsius scale will be, Celsius scale पे क्या होगा, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए, तो thirty six point nine is the close one. Answer के लिए आगे बढ़िए। <clears throat> अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है which one of the following scales of temperature does not have negative value. तो केल्विन में नेगेटिव वैल्यू नहीं होती है, ठीक है, याद रखिएगा। The Kelvin scale has no negative values. The Kelvin scale is the best representation of average kinetic molecular energy. अगर क्वेश्चन में ये भी पूछे which scale will be the best scale, तो केल्विन टेम्परेचर है, इसकी कोई नेगेटिव वैल्यू नहीं होती है। केल्विन का मतलब क्या होता है ना, ये रिप्रेजेंट करता है आपको एवरेज काइनेटिक मॉलिक्यूलर एनर्जी को, मतलब बॉडी की एवरेज काइनेटिक मॉलिक्यूलर एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। अगर हम बात करें ना कि जीरो केल्विन हो रहा है, तो हम ये नहीं, ये कहते हैं माइनस जीरो केल्विन में, तो इसको एब्सोल्यूट जीरो से मेजर करते हैं, मतलब कि उस वक्त कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं है, क्योंकि वो पार्टिकल जो है वो घूम नहीं रही है, वो मूव मूव नहीं कर रही है। तो ये इसका साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है, आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। <clears throat> ठीक है, अब moving to the question number fifteen, same question कह रहा है फ़ारेनहाइट स्केल में दो सौ फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट दिया हुआ है, तो इसकी सेल्सियस स्केल क्या होगी। मैं सिर्फ फॉर्मूला लिख देता हूँ, फॉर्मूला है C minus zero by hundred, formula लिख दे रहा हूँ C minus zero by hundred, तो C minus zero by hundred हो गया, आगे K minus two seventy three by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. तो यही यूज़ करना है, सी और एफ वाली फ्रैक्शन को यूज़ करके हम इसको सॉल्व कर लेंगे। Same question, so I do I don't want to solve it again and again.
अब देखो कितना बच्चा वाला क्वेश्चन एक पूछा है, क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि एवरेज टेम्परेचर है सेंटीग्रेड एंड फ़ारेनहाइट, सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का रिलेशन दे दिया है, ठीक है। अब कह रहा है एफ बार और सी बार का क्या होगा रिलेशन, सीधे एफ की जगह एफ बार और सी की जगह सी बार रिप्लेस कर दो, कुछ इसमें सोचना है तो ये हो जाएगा F bar nine by five C bar plus thirty two, option A is the correct answer. ये कुछ भी पूछ देता है, बस बच्चों को डराने के लिए पूछ देता है और कुछ नहीं। अब पूछ रहा है the value of forty degree Celsius in Fahrenheit scale will be. 64 bpsc 2018 question है, सिंपल सा बात है। तो सेम फॉर्मूला लगाना है आपको, आगे बढ़ना है, इसमें कुछ भी नहीं है फालतू का एक ही क्वेश्चन को बार बार, क्योंकि ये हर एग्जाम में पूछता है। जैसे 50 डिग्री सेल्सियस को पूछ दिया फ़ारेनहाइट स्केल में, तो लीजिए कर ही देते हैं, तो क्या हो जाएगा, हम लोग जानते हैं C minus zero by hundred equals to F minus thirty two by one eighty. C की वैल्यू दिया हुआ है फिफ्टी, तो fifty by hundred is equals to F minus thirty two by one eighty. One eighty से जीरो से जीरो काट दो, ये जीरो से ये जीरो काट दो, अट्ठारह पंचे अट्ठारह इंटू पाँच प्लस बत्तीस, यही हो जाएगा, ये हो जाएगी फ़ारेनहाइट स्केल में, तो ये आ जाएगा एक सौ बाईस। <clears throat> ठीक है, कुछ करना ही नहीं है इसमें। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अब कह रहा है कि कोल्ड कंट्रीज में, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैं काफ़ी एग्जाम में दे रख, देख रखा हूँ, मैं लगभग सारे जितने भी एग्जाम होते हैं ना उसमें मैं हर, हर पीसीएस लेवल पे मैं क्वेश्चन ज़रूर देखा हूँ, ये मैं सोच के रखा हूँ क्वेश्चन ज़रूर देखना है। तो अब इससे मुझे एक चीज़ पता चला है। अब क्वेश्चन में कह रहा है in cold countries alcohol, alcohol is preferred to mercury as a thermometric liquid because, तो ठंड प्रदेश में ना, तो ठंडे प्रदेश में ना अल्कोहल यूज़ करते हैं मर्क्यूरी के जगह पे थर्मोमीट-, थर्मोमेट्रिक लिक्विड, जो थर्मोमीटर यूज़ करते हैं उसके लिक्विड में। इसका कारण क्या है, तो देखिए ठंडे प्रदेश में हमको ये ध्यान रखना है ना कि वो जल्दी से जम ना जाए, ठीक है। रशिया हो गया या यूरोप हो गया, वहाँ अगर हम थर्मोमीटर रख रहे हैं और जम गया तो हम क्या मेजर करेंगे किसी की टेम्परेचर। तो अल्कोहल की जो होती है ना वो लोअर फ्रीजिंग पॉइंट होती है, वो उसको मान लो माइनस चार पे अगर मान लो मर्क्यूरी फ्रीज कर जाती है तो ये माइनस सोलह पे करेगी। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, not to be very precise, but मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। तो उसकी फ्रीजिंग पॉइंट इतनी लो कर देती है, तो फ्रीजिंग पॉइंट लो हो गई ना, इसका मतलब ये हो गया थर्मोमीटर मेरा अब फ्रीज नहीं करेगा, हम इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो लो इसका एक्सप्लेनेशन हम पढ़ देते हैं क्योंकि थोड़ा सा यूनिक कुछ मिल जाए। देखो मैंने, there are lots of reason for using alcohol than other mercury as thermometric liquid. Some alcohol has a very low freezing point, ठीक है, बहुत लो फ्रीजिंग पॉइंट होता है, जैसे माइनस एक सौ बारह तक भी वो जमता नहीं है, आप समझ लो। Therefore is suitable to record very low temperature, thus in cold countries alcohol is preferred to mercury as a thermometric liquid. तो सेम एक्सप्लेनेशन सेम थिंग। आगे बढ़ते हैं। कहा which one of the following is used as an anti freeze for the automobile engines. Automobile engines में एंटी फ्रीजिंग एजेंट के लिए क्या यूज़ करते हैं, तो ये मुझे पता है इथिलीन ग्लाइकॉल यूज़ करते हैं। अब इसका कारण बताते हैं आपको हम, वही ठंडे एरिया की बात है। तो इथिलीन ग्लाइकोल इज एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो इस केस में क्या होता है, जो यूज़ होता है मोस्ट वाइडली एंटी फ्रीज, तो आपको याद रखना है इथिलीन ग्लाइकॉल की बात कर रहे हैं, जो एंटी फ्रीज की बात करते हैं ऑटोमोबाइल इंजन्स में and as an industrial solvent में। अब देखिए when it is mixed with water, जब इसको पानी के साथ मिलाते हैं तो freezing point of mixture is depressed, तो जो मिक्सचर की फ्रीजिंग पॉइंट होती है वो घट जाती है। मेन हमको काम क्या होता है, मेन मेरा टारगेट ही है फ्रीजिंग पॉइंट को नीचे ले जाओ, इसको जमे ना। मान लो जैसे अमेरिका ये सब में क्या करते हैं, एथिलीन ग्लाइकोल यूज़ करते हैं। क्यों यूज़ करते हैं भाई? अगर मान लो चलते चलते कार की वो जम गई, ठीक है, तो फिर क्या होगा, फिर आप वहीं स्ट्रक हो जाओगे, बर्फ़ तो गिरती रहती है वहाँ पे, ठीक है। तो नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, साठ percent ethylene ethylene glycol use करते हैं और फोर्टी परसेंट वाटर को मिलाते हैं, और उसके लिए फ्रीजिंग पॉइंट डिप हो जाती है माइनस पैंतालीस। अगर आप sixty percent ethylene glycol use कर रहे हो और चालीस परसेंट वाटर यूज़ कर रहे हो ना, तो माइनस फोर्टी फाइव पे जाके वो फ्रिज करेगी। आप समझ लो माइनस फोर्टी फाइव के लिए आपको पोल पे जाना पड़ेगा, रशिया जाना पड़ेगा कहीं कहीं, तो ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब पूछ रहा है कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर है क्या, तो ये जो है ना थ्योरेटिकली लोएस्ट पॉसिबल टेम्परेचर है, इससे ज़्यादा लोएस्ट पॉसिबल नहीं है। तो theoretically, not practically, so theoretically is the lowest possible temperature. आगे बढ़ते हैं, याद रखिएगा जीरो केल्विन को एब्सोल्यूट जीरो कहते हैं, और अगर इसको हम डिग्री सेल्सियस में लिखेंगे तो minus two seventy three point one five degree Celsius कहते हैं, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद क्या है ना, इस एब्सोल्यूट टेम्परेचर पे क्या होता है कि जो एटम्स होते हैं ना हमारे सब्सटेंस के, वो किसी भी थर्मल एनर्जी को ट्रांसमिट नहीं करेंगे। There will be no transmission of thermal energy at absolute zero temperature. तो याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। <clears throat> अब हम लोग आते हैं एक्सपेंशन ड्यूरिंग हीटिंग। अगर हम किसी चीज़ को हीट करते हैं तो क्या होगा, तो चलिए हम इसको थोड़ा समझाते हैं। तो डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी होता है मास बाय वॉल्यूम। अगर आप किसी चीज़ को हीट कर रहे हो, आयरन रॉड है आपके पास, ठीक है, इसको आप हीट कर रहे हो फ्लेम पे डाल के, तो ये पिघलना शुरू होगा। जब ये पिघलेगा मतलब इसके अंदर का जो कॉम्पैक्ट मॉलिक्यूल होगा वो फैलेगा, इसकी वॉल्यूम बढ़ जाएगी। जब वॉल्यूम बढ़ रही है तो डेंसिटी घट जाएगी, वॉल्यूम बढ़ रही है तो डेंसिटी घट जाएगी। I am repeating again, volume बढ़ेगी, डेंसिटी घटेगी, so decrease in the density of the material will be the correct answer. इसमें कुछ समझना है क्या? मैंने एक्सप्लेनेशन दे दिया है। आगे बढ़ते हैं। अब कहता है फिर सेम क्वेश्चन, आइस जब मेल्ट करता है तो क्या होगा? सेम कंडीशन, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, किसी कोई भी चीज़ मेल्ट कर रही है सॉलिड तो उसकी वॉल्यूम बढ़ रही है, बट आइस के केस में क्या है ना, इसकी वॉल्यूम घट जाती है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? पहले पहली बात समझते हैं, ऐसे ऐसे और कोई और कौन कौन से ऐसे सॉलिड हैं, लिक्विड हैं, सॉलिड्स हैं जो ऐसे बिहेवियर को शो करते हैं। तो कास्ट आयरन हो गया, आइस हो गया, एंटीमनी, बिस्मथ एंड ब्रास। जब ये मेल्ट करते हैं ना तो उसकी वॉल्यूम डिक्रीज होती है, ठीक है।
अब इसकी क्यों होती है? क्योंकि देखिए जैसे आइस लोगे ना तो आइस के अंदर पोर्स होते हैं जिसमें एयर गैप्स में एयर फील्ड होते हैं, ठीक है, इसलिए। अब एक चीज़ और हम समझते हैं कि ये कॉम्पैक्ट नहीं होगा बहुत ज़्यादा। अब इस टाइप के जो सॉलिड्स होंगे ना वो अपने ही, आप जैसे मान लो कि आप आइस पानी पे तैरता है ना, तो आइस जब मेल्ट करेगा तो वाटर बनेगा और वो खुद वाटर पे तैरेगा। तो क्यों हो रहा है? क्योंकि इसकी वॉल्यूम घट हो रही है, वॉल्यूम घट रही है तो डेंसिटी क्या होगी, बढ़ रही है, तो डेंसिटी बढ़ेगी तो फ्लोट करेगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, और इसके अंदर में स्पेसेस होते हैं जो मॉलिक्यूल के बीच में, तो जो मेल्ट होगा तो उसकी वॉल्यूम घटने लगती है। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब ये क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। कह रहा है कि दो P और Q दो मटेरियल दे रखा है, ठीक है। P और Q की एक्सिस पे वेरी करते हैं, जीरो टाइम से लेके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे हम लोग इसको हीट करना चाहते हैं। तो Q की ग्राफ इस तरीके से बन रही है, आप देख रहे हो, ठीक है, और P की ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनी है, ठीक है, P की ग्राफ स्ट्रेट लाइन बनी है। अब पूछ रहा है कि जो दोनों लिक्विड है, P और Q liquid है। अब क्वेश्चंस क्या कह रहा है देखते हैं। कह रहा है कौन सा स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है। क्या कह रहा है, during heating liquid P always warmer than Q। ऐसा है क्या? गर्म करते वक्त P जो है वो ऑलवेज ऑलवेज वार्मर है, ऑलवेज गर्म है, ऐसा है क्या? नहीं है। एक पॉइंट पे जाके दोनों सेम भी तो है, आप देख लो ग्राफ पे, ठीक है। तो ये तो कट, कट गया। अगला क्वेश्चन, अगला ऑप्शन देखते हैं। कह रहा है no point of time during the heating did the two liquid have the same temperature. ऐसा है क्या? इस पॉइंट पे तो सेम टेम्परेचर है, जैसा मैंने आप लोग को अभी बताया, ठीक है, तो ये भी गलत है। ऑप्शन सी पे आते हैं, P attain the temperature of hundred degree Celsius faster than Q। ऐसा है क्या? आपको मैं दिखाता हूँ ग्राफ। आप देखो टाइम, इस टाइम फ्रेम को देखो, ये टाइम पे दोनों की टेम्परेचर सेम है, तो इससे ये तो एलिमिनेट हो गया, ये एलिमिनेट हो गया। आगे देखते हैं, Q जो है उसकी टाइम देखते हैं हम लोग, लगभग इस पॉइंट पे पहुंच रहा है Q, Q यहाँ पे हंड्रेड डिग्री सेल्सियस को अचीव कर रहा है, लेकिन P देखिए, P यहाँ पे कर रहा है, मतलब P ज़्यादा टाइम ले रहा है, P ज़्यादा टाइम ले रहा है Q के कंपेरेटिवली में, तो ये भी गलत है। So Q attain the temperature of hundred degree Celsius faster than P, ये एब्सोल्युटली करेक्ट है। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, अगर आप एनसीईआरटी पढ़ते हो तो ये आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएगा। वैसे बेसिक ग्राफ का एक अभी अगर आपको नॉलेज होगा तो समझ में आ जाएगा। और ये क्वेश्चन पूछा कहाँ गया है? ये पूछा गया IAS prelims 1995 में। तो आप समझ सकते हो इंटेंसिटी ऑफ द क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा दिमाग को काम रखना है और समझना है कि आखिर पूछ क्या रहा है, ठीक है।
हम लोग आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25, थर्मोस्टेट क्यों यूज करते हैं? To measure the temperature, wrong. To increase the temperature, बिल्कुल wrong. To maintain the temperature, yes, to maintain the temperature, thermostat, thermoflask, Milton की बॉटल, याद रखिए, ठीक है। Thermostat is related to temperature. आगे बढ़ते हैं। Thermostat is a device which measures heat, गलत। मेजर्स टेम्परेचर, गलत। Automatically regulates the temperature of a system, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। Thermostat is a device which automatically regulates the temperature और provides a signal used by another device to regulate temperature. बस टेम्परेचर रेगुलेशन के काम में आता है ये, ठीक है। Thermostat is a mean, thermostat dash is a mean of keeping stable, temperature को स्टेबल रखते थे थर्मोस्टेट के द्वारा। Thermo temperature, stat static, static means constant. आगे बढ़िए, ज़्यादा कुछ सोचना ही नहीं है। What is the function of the thermostat of a refrigerator? Same, to maintain the constant temperature. Thermo means temperature, stat means static, constant. आगे बढ़िए। अब कह रहा है कि सेफ टेम्परेचर क्या होगा फूड को फ्रेश रखने के लिए रेफ्रिजरेटर में, तो ये 4 डिग्री सेल्सियस होता है। ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है। अब इसको पढ़ लेते हैं। Refrigerator temperature do not destroy pathogenic और spoilage micro organism. The lower temperature slows the growth of micro organism already in the food. Some bacteria grow most rapidly in the range of temperature between 40। देखिए आपको याद रखना है कि कभी भी रेफ्रिजरेशन प्रोसेस है ना, वो बैक्टीरिया को किल नहीं करता है, वो बस प्रोसेस को स्लो कर देता है। जैसे 4 दिन में जो सब्जियां सड़ेगी वो 6 दिन में सड़ेंगी या 7 दिन में सड़ेंगी। तो याद रखना है ये स्लो डाउन कर देता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्पॉइल करने को के प्रोसेस को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब एक चीज़ और समझ लेते हैं, 40 डिग्री सेल्सियस जो है वो एक तरीके से मोस्ट रैपिड वहाँ पे स्पॉइलेज होता है, ठीक है। And 140 degree Fahrenheit is the danger zone, इसमें तुरंत खराब हो जाएगा। तो नेसेसरी क्या है, हम ये श्योर करें कि रेफ्रिजरेटर जो है वो मेंटेन रहे एक टेम्परेचर पे जो कि मेरा स्टैंडर्ड टेम्परेचर हो। तो नॉर्मली देखा जाता है 1.7 डिग्री सेल्सियस से लेकर 3.3 डिग्री सेल्सियस, जिसको आप, आप 4 डिग्री सेल्सियस मान सकते हो, ठीक है। अब क्या कह रहा है, कह रहा है when soggy biscuits are biscuits are kept inside the fridge for some time they become crisp because. अगर हम लोग सॉगी बिस्किट्स को फ्रिज के अंदर रख देते हैं कुछ समय के लिए तो क्रिस्प क्यों हो जाता है? तो देखिए एक चीज़ आप हमेशा याद रखिएगा, फ्रिज के अंदर ना ह्यूमिडिटी कम होती है, फ्रिज के अंदर ह्यूमिडिटी कम होती है, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगी ना वो एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। तो सॉगी बिस्किट मतलब हल्की सी नमी वाली बिस्किट जो आप फ्रिज में डालोगे ना तो वो क्या करेगा, उसके जो, उसकी जो नमी होगी ना वो सोख लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो humidity inside the fridge is low and extra moisture is absorbed, that's why soggy biscuit जो होता है वो क्रिस्पी हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 32, कहता है कहता है a piece of ice added to the to the drink cools it, बिल्कुल सही है। एक आइस को अगर हम लोग कोल्ड ड्रिंक्स में मिलाते हैं या फिर अल्कोहल में मिलाते हैं तो वो ठंडा हो जाता है, बिल्कुल सही है। अब इसके रीजन को समझते हैं। ये कह रहा है ice takes latent heat from the drink for melting resulting in the cooling of the drink. सही है, एकदम एब्सोल्युटली करेक्ट है। तो आइस होता है ना, वो जो लेटेंट हीट होता है ड्रिंक का, लेटेंट हीट मैंने आपको बताया था ना, जैसे एक आइस का टुकड़ा है उसको वाटर में कन्वर्ट करना है तो भी कुछ लगेगा, वाटर को स्टीम में करना है तो भी लेटेंट हीट लगेगा, तो बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन ए भी करेक्ट है, ऑप्शन बी भी करेक्ट है, as well as reason is the correct explanation of I of the given concern, the given question. So answer A will be the correct explanation. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पे। 33 क्या कहता है कि कहता है large cold storage plant, assertion reason type question है। Large cold storage plant uses ammonia as refrigerant while domestic refrigerator use chlorofluorocarbon. बिल्कुल सही है। देखिए याद कीजिए C F C, phasing out of the chlorofluorocarbon, यही तो था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मतलब क्या है इसमें phase out of C F C, A C plus fridges में जो यूज होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसके कारण ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है।
और नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, कह रहा है ammonia can be liquefied at ambient temperature at low pressure. गलत है, क्योंकि अमोनिया को हम लोग लिक्विफाई कर सकते हैं एम्बिएंट टेम्परेचर पे एट हाई प्रेशर। याद रखिएगा प्रेशराइज करना पड़ता है हमको उसको लिक्विफाई करने के लिए। तो option A is correct, option B is wrong, so C will be the correct answer. ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है if ice collects in the freezer the cooling in the refrigerator is affected adversely. Reason क्या कह रहा है? रीजन कह रहा है ice is a poor conductor. बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। आप समझते हैं क्यों। <clears throat> आइस जो होता है वो पुअर कंडक्टर होता है। ये तो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं इस क्वेश्चन का। कह रहा है ice collects in the freezer is the result of vapour and moisture which is expelled by the food and ice tray. बिल्कुल सही है।
और दूसरा क्या है, आइस जो है वो poor conductor of heat and electricity है, पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे। अब कह रहा है when a glass rod is placed in steam, इसका लेंथ और विड्थ क्या होगा। एक ग्लास रॉड है उसको हम लोग स्टीम में डालेंगे तो स्टीम की जो हीट होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, हम लोग को पता है। तो इससे क्या होगा, इसकी लेंथ और विड्थ बढ़ जाएगी।
अब कह रहा है इस क्वेश्चन में कि एक मेटल बॉल है और एक मेटल रिंग है, ये मेटल बॉल है और ये मेटल रिंग है, ठीक है। <clears throat> अब कह रहा है कि metal ball, the metal ball, ball can just pass through the hole of the metal ring formed out of strip. When the ball is heated it get struck, but when the metal is heated <clears throat> तो अगर हम मेटल को हीट करेंगे ना तो हीट से क्या होता है, कोई भी मेटल होता है वो एक्सपेंड करता है, तो एक्सपेंड, तो एक्सपेंड करेगा तो उसकी डायमीटर बढ़ेगी, तो डायमीटर बढ़ेगी तो क्या होगा, डायमीटर बढ़ेगी तो ऑप्शन है <clears throat> चार ऑप्शन चारों पढ़ लेते हैं। The ball can still pass through the ring as a diameter expand on heating, बिल्कुल सही है, तो ठीक है आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं। कह रहा है कि strips of two metals A and B है, ठीक है, अब firmly join together as shown in the figure. तो ये उसका अरेंजमेंट है ए और बी का, ठीक है, ए ऊपर में है, बी नीचे स्टैक्ड है। <clears throat> कह रहा है कि जब गर्म करते हैं ए एक्सपेंड करता है ज़्यादा बी से, ए की एक्सपेंशन ज़्यादा होगी, मतलब वो ज़्यादा कर्वेचर लेगा, curvature of A will be more. तो कह रहा है अगर इसको हम जॉइंट जॉइंटेड करते हैं स्ट्रिप में, मतलब जॉइंटेड स्ट्रिप में हीट करते हैं, मतलब इसी, इसी कंडीशन में इसको हम हीट सप्लाई करते हैं तो कैसा अपीयर होगा। जब मेरा ए का साइज ज़्यादा हो रहा है और इसी कंडीशन में हीट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बी बनेगा ना। <clears throat> एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। कह रहा है when two strips of different metals says one of brass and the other of iron are welded on riveted together, riveted together, the greater expansion of one metal results in the bending shown in the option B. एक का एक्सपेंशन होगा ग्रेटर तो दूसरा का बेंडिंग हो जाएगा, क्योंकि दोनों एक पे रिवेटेड है, ठीक है। तो यही क्वेश्चन है। अब कह रहा है क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं। कहता है पीस ऑफ कॉपर है और एक पीस ऑफ ग्लास है, दोनों को हीट किया गया सेम टेम्परेचर पे, और कहता है जब दोनों को हीट किया गया सेम टेम्परेचर पे उसके उसको टच किया गया, thereafter the copper piece appears hotter than the glass piece. बिल्कुल, तो बिल्कुल कॉपर जो है वो good conductor of heat and electricity है, तो वो ज़्यादा गर्म होगी ऑब्वियसली है। और सेकंड क्वेश्चन कह रहा है density of copper is more than that of the glass, ठीक है, ये भी बिल्कुल सही है। Density of, density of copper जो होगा वो ग्रेटर देन होगा डेंसिटी ऑफ ग्लास से। एक चीज़ तो हमको समझ में आ गया कि option A assertion and reason दोनों करेक्ट है, both are correct statement, but B's reason is not the correct explanation of the given assertion, so option B will the correct explanation. <coughs> अब आगे चलते हैं। कहता है
अब कहता है कि in winter you touch a log of wood, एक लकड़ी के टुकड़े को आप उठाओगे और एक आयरन के टुकड़े को उठाओगे <clears throat> तो you will feel rod of iron is cool, colder because, कितना ईजी एक्सप्लेनेशन है, in comparison to wood iron is good conductor of heat and electricity. सीधी सी बात है, वुड क्या है, इंसुलेटर है, वुड क्या है, नॉन कंडक्टर है, सीधी सी बात है, इसमें कुछ समझना ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं। <clears throat> कहता है if the temperature of air increases, अगर एयर की टेम्परेचर बढ़ जाती है तो how would it affect the ability to assume water vapour. ठीक है, तो समझते हैं। देखिए <clears throat>
कह रहा है टेम्परेचर ऑफ एयर बढ़ गया, मान लो एयर की टेम्परेचर बढ़ गया, ठीक है, तो ड्राइनेस बढ़ जाएगा, मतलब एयर जो वेपर होगा, वाटर वेपर होगा, वाटर वेपर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा Atmosphere में। अब अगर वाटर वेपर कम हो जाएगा Atmosphere में तो उसकी वाटर वेपर होल्डिंग कैपेसिटी तो बढ़ जाएगी। समझ रहे हो बात? मतलब ड्राई एयर में ज़्यादा कैपेसिटी होती है वाटर वेपर को होल्ड करने की, तो इट विल इंक्रीज। <clears throat> क्वेश्चन थोड़ा सा ट्विस्टेड है, आराम से पढ़िएगा। अब कह रहा है in the night of strong wind dew is not formed because, क्यों नहीं होगा भाई? क्योंकि इसकी इवोपरेशन बढ़ जाएगी, रेट ऑफ इवोपरेशन हाई हो जाएगी, जल्दी जल्दी इवोपरेट कर जाएगा। ठीक है, देख लो कितना आसान क्वेश्चन पूछता है bpsc के प्रीलिम्स में, इसीलिए कट ऑफ चली जाती है 113 114 आउट ऑफ 150। <clears throat> अब क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। Which of the following statement is not true कह रहा है, देखते हैं। Air conditioner and air cooler both maintain temperature, बिल्कुल सही है, दोनों टेम्परेचर मेंटेन करता है तभी तो आप प्लीजेंट प्लीजेंट फील करते हो। ठीक है, air conditioner and air cooler both maintain humidity, ये गलत है, ह्यूमिडिटी मेंटेन नहीं करती, it will, it maintains the temperature. Air conditioner maintain humidity but air cooler does not maintain humidity, यह, ये सही है। एयर कंडीशनर जो होती है वो ह्यूमिडिटी को मेंटेन करती है। आप देखते होगे कभी दिल्ली मेट्रो में चल के देखो तो एसी ऑन करते हैं ताकि ह्यूमिडिटी ना हो। अगर जहाँ एक ऑडिटोरियम है जहाँ 500 लोग बैठे हैं वहाँ पे ह्यूमिडिटी ह्यूमस ना हो ज़्यादा, इसलिए एसी को ऑन करते हैं। तो एसी को हम लोग ऑन करते हैं ह्यूमिडिटी को मेंटेन करने के लिए, और air cooler does not maintain humidity, बिल्कुल सही है। Both control motion of the air, ये भी सही है। So option B is the correct explanation जो हमारा हमको चाहिए। Which of the following is not true, तो air conditioner air cooler both maintain humidity, ये गलत है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है what does an air conditioner installed in a room control. Air conditioner, हम एसी की बात कर रहे हैं तो ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल करता है और टेम्परेचर भी कंट्रोल करता है, याद रखिएगा। <clears throat> अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा था, cooling, the cooling by a desert cooler is based on, तो इवोपरेशन, इवोपरेशन पे बेस्ड होता है, तो इवोपरेटिव कूलिंग पे बेस्ड होता है, सिंपल सी बात है। अब कूलिंग किसके द्वारा होता है, तो फ्लो ऑफ वाटर नहीं, release of compressed gas, yes this is correct. उसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Most of the air conditioners uses compressed gas which can cool the room और अदर प्लेसेस, सिंपल सी बात है।
अब कहता है in which of the following conditions wet clothes will dry earliest. अब कौन सा ऐसा कंडीशन है जिसमें हमारा जो भींगा हुआ कपड़ा है वो जल्दी सूखेगा? तो ऑप्शंस है 100% relative humidity, sixty percent, sixty degree Celsius temperature, 100% relative humidity. देखिए मैंने आपको पहले बताया था ना कि ह्यूमिडिटी जहाँ बढ़ेगी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी जहाँ बढ़ेगी या ह्यूमिडिटी जहाँ बढ़ेगी वहाँ पे मॉइस्चर आ जाएगा। जहाँ पे मॉइस्चर आएगा वहाँ पे ड्राई क्लॉथ्स करने में बहुत डिफिकल्टीज होगा। तो ये दोनों तो कट गया क्योंकि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। अब देखिए बीस परसेंट ह्यूमिडिटी और 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, तो ये भी कोई फेवरेबल कंडीशन मुझे नहीं लग रहा है। तो हम लोग आगे मूव करते हैं। तो नेक्स्ट जो स्टेप है <clears throat> वो है बीस डिग्री सेल्सियस, बीस percent of relative humidity, relative humidity comparatively कम है और टेम्परेचर ज़्यादा है, तो ये ईजिली हमको कपड़े सूखने में मदद करेगा। So option D is the correct, correct answer. ठीक है, <clears throat> आगे चलते हैं। कह रहा है which one of the following changes occur when salt को हम लोग पानी में मिलाते हैं। तो <coughs> सॉल्ट को जब आप पानी में मिलाओगे ना तो उसकी बॉइलिंग पॉइंट जो होती है ना वो इंक्रीज कर जाती है और फ्रीजिंग पॉइंट डिक्रीज कर जाती है। याद रखिएगा बॉइलिंग पॉइंट क्यों इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि इसमें वाटर क्रिस्टल में, वाटर के अंदर डेंसिटी, वाटर की डेंसिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, और फ्रीजिंग पॉइंट क्यों घट जाती है, क्योंकि फ्रीजिंग, फ्रीजिंग पॉइंट कर, सॉल्ट जो होता है वो लोअर कर देता है फ्रीजिंग पॉइंट को। ठीक है, इसीलिए आप देखते होंगे कि जहाँ ठंड वाला एरिया है वहाँ पे हम लोग सड़कों पे सॉल्ट को स्प्रे करते हैं। इसके एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। कहता है if salt is added to water then the boiling point of water will increase. This happens as the boiling point is the temperature at which the vapor pressure of solvent become equals to the external atmospheric pressure. तो प्रेशर देखिए, एक, एक साइंटिफिकली और अगर हम लोग टेक्निकली बात करें ना, तो बॉइलिंग पॉइंट एक ऐसा टेम्परेचर होता है जहाँ पे वेपर प्रेशर होता है ना उस सॉल्वेंट का, सॉल्यूशन का नहीं सॉल्वेंट का, ठीक है, तो वो इक्वल हो जाता है एक्सटर्नल एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, तब हम लोग समझेंगे कि बॉइलिंग पॉइंट पे आ गया है। ठीक है, similarly it also decrease the freezing point, freezing point भी डिक्रीज करता है, which in turn will interact with the frozen solution crystal structure. Simple सा बात है, सॉल्ट ऐड किया है। This means that the temperature will have to be colder to overcome its freezing point in the nature, in the mixture. सीधी सी बात है। आगे बढ़ते हैं। Same question, on adding common salt to water the boiling point and freezing point of water will, it will, boiling point will increase and freezing point will decrease. ठीक है, <clears throat> question number 49, second last question. कह रहा है an assertion and, and its reason given below. Assertion reason दे रखा है। कह रहा है salt is used for cooking the food at places on higher from sea level.
ठीक है, अब कह रहा है temperature is low in higher places, बिल्कुल सही है। तो एक चीज़ तो समझ में आ गया कि ये दोनों करेक्ट है, बट क्या रीज़न करेक्ट है क्या? बिल्कुल नहीं है। हायर प्लेसेस पे टेम्परेचर कम होता है, सॉल्ट ऐड करते हैं ताकि उसकी फ्रीजिंग पॉइंट को हम लोग डाउन करके रखें, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि रीज़न इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, बिल्कुल नहीं है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, that is both are correct but the reason is not the correct explanation of the given assertion. ठीक है, अब लास्ट ही क्वेश्चन देख लेते हैं, 50 नंबर। कहता है to keep the drinks at the same temperature for for quite some time. ठीक है, the walls of the thermo thermos thermo bottle are coated with, किस चीज़ से कोट करते हैं? सिल्वर लेयर से कोट करते हैं। ठीक है, उसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। द ग्लास और steel which is used in thermo thermos thermos bottle is coated with silver layer to keep drinks at the same temperature for some time. तो याद रखिएगा सेम टेम्परेचर के लिए हम लोग थर्मो लेयर का यूज़ करते हैं जो कि स्टील, जो कि सिल्वर का बना होता है। तो ये था आपको complete package of thermodynamics chapter. Question 50 MCQ मैंने करा कि बार बार रिपीट हो रहा है, तो अब कुछ और बचे हैं एमसीक्यू, लेकिन उनको कराने का कोई वैल्यू नहीं बनता, कोई कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि सेम है। तो मैंने 50 क्वेश्चंस कराए हैं और कंप्लीट एक्सप्लेनेशन दिया है इस चैप्टर का। तो इस चैप्टर में आपको इससे बाहर कुछ भी नहीं आने का है। तो अगर आपको लगता है मेरा कंटेंट सही है, जेन्युइनली लगता है सही है, तभी सब्सक्राइब कीजिए, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप मेरे को रिपोर्ट भी करके जा सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, अगर आपको लगता है जेन्युइनली कि ये सच में अगर आप कंटेंट सही है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you for this. I will continue this series, मैं इस कंटिन्यू सीरीज़ को कंटिन्यू रखूँगा as far as I go with my my confidence. Like I will complete science, complete science, entire science of Ghatnachakra, even I will complete lucent 2। उसके बाद मैं कंप्लीट करूंगा आपको Ghatnachakra का पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, इकोलॉजी एनवायरनमेंट हो गया, फिर इकोनॉमी हो गया। ठीक है, थैंक यू.